Hello Friends, आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल महताज Institute of Knowledge पर मैं स्वागत करता हूँ और जो भी students आने वाले exams Air Force, Navy and NDA की preparation करना चाहते हैं चैनल को subscribe जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले वीडियो के notifications आप तक पहुंच के तो now students सबसे पहले एक बात आपको बताना चाहूँगा कि जो भी Air Force, Navy and NDA का exam होता है वो हमेशा repeated word डालता है, जो पहले Air Force और Navy and NDA में repeated जो words होते हैं वो ही exam में आते हैं, new words जो हैं वो नहीं आते हैं तो मैं ये आपके लिए repeated words लेका है हूँ, जो आपके आने वाले exams के लिए most important रहने वाले हैं तो इसको lightly ना ले please और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share करें और वीडियो को like करें First word जो है अपने पास यहाँ पर है वो है Adversity इसका हिंदी मिनिंग होता है वो होता निर्धरता, कोई गरीब और इसका opposite जो होता है, antonyum जो होता है वो होता है prosperity, amiri Next word जो है वो है ambiguous इसका हिंदी मिनिंग जो होता है वो होता है सस्यात्मक, मतलब की doubtful और इसका antonyum जो होता है वो होता है clear, supposed नेक्स्ट वर्ड जो है वो है एंसेंट, एंसेंट का हिंदी मिनिंग होता है प्राजीन और इसका एंटनीम जो होता है वो होता है modern नेक्स्ट वर्ड जो है वो हो arrest किसी भी चीज को पकरना इसका synonym apprehended भी अपन बोल सकते हैं और इसका antonym जो होगा वो होगा release छोड़ देना next है ascent इसका मतलब होता है हिंदी में चढ़ाओ किशी भी उचाई पे चढ़ना और इसका antonym जो होता है वो होता है descend नीचे उतरना next next word जो है वो है barbaris बरबेरिक का मतलब होता है ऐसब्वे इसका जो antonym होगा वो होगा civil मतलब की सब्वे आज का last word है आपका beneficial most important word है star लगा लीजिए आप इस पे कई बार repeated word है beneficial इसका हिंदी में निंग होता है वो होता है लाबदायक और इसका antonym जो होता है तो please share जरूर करें अपने friends के पास इसे और वीडियो को like करें comment box में comment करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो channel को subscribe करें थैंक्स जाहिंद